Welcome to Mood with Food by Priyanka. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ स्टफ्ड मिर्ची पकौड़े की recipe, जो बहुत आसानी से बनती है, स्वादिष्ट होती ही है और साथ ही साथ खूबसूरत भी लगती है देखने में। तो चलिए बनाना शुरू करें। इसके लिए एक स्टीमर ले लेंगे। आप इडली का स्टीमर भी यूज़ कर सकते हैं। सब्जियों को डाल के हम इसको थोड़ा पका लेंगे, लगभग सात से आठ मिनट लगते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। इसके बाद मिर्चियों को धो के पोंछ के उसमें स्लिट लगा लेंगे और अंदर की कवरिंग को निकाल देंगे। अब इसके बाद पैन गरम करेंगे, सरसों तेल, उसमें गरम होने पे हींग, Panchforan, Ajwain, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन का पेस्ट, प्याज, इन सबको डाल के थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। इसके बाद बॉयल सब्जियों को डालेंगे, नमक अकॉर्डिंग टू your test, लाल मिर्च पाउडर भी अकॉर्डिंग टू your test, साथ में डालेंगे थोड़ा Jeera powder और amchoor-पाउडर और इन सबको पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। अब कवरिंग का batter तैयार करेंगे। besan ले लेंगे, चावल का पाउडर डालेंगे, नमक डालें, साथ में अदरक, हरी मिर्च, लहसुन का पेस्ट और रेगुलर मसाले, इन सबको डाल के अच्छी तरह से मिला लें। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका थिक batter तैयार कर लें। Batter बहुत रनी नहीं होना चाहिए। मिक्सचर को ठंडा कर लें, स्टफिंग वाले मिक्सचर को। इसके बाद उसे मिर्ची के अंदर फिल करेंगे। फिलिंग अच्छी तरह से करें तो बहुत tasty लगती है। तो ऐसे फिलिंग आप अंदर स्टफ कर लीजिए मिर्ची के। पैन में तेल गरम करेंगे, चेक कर लें गरम है या नहीं। फिर उसे डिप करके मिर्ची को batter में और इसे मीडियम फ्लेम पे हम उल्टा पुल्टा करते हुए क्रंची होने तक पका लें। और ये तैयार हो गई हमारी खूबसूरत सी स्टफ्ड मिर्ची पकौड़े। आप स्नैक्स के तौर पे खाएं, अपने पार्टियों में चलाएं या आप चावल दाल के साथ भी खा सकते हैं। खुद भी खाइए, फ्रेंड्स को भी खिलाइए और मुझे कमेंट कर बताइए आपको कैसा लगा। Thanks for watching.